नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र की हर विधा से संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। कुंडली विश्लेषण हो, नवग्रह जनित उपाय हो, मूलभूत समस्याओं से जुड़े हुए उपाय हो या अन्य जानकारियाँ हों ज्योतिष संबंधित, आप लोगों के लिए समय समय पर हम लेते हुए आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पे आप अमल करें तो प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। इस अवधि में हम आप लोगों के लिए ग्रह जनित उपाय, विशेष तौर पर राहु केतु जनित उपाय आप लोगों के लिए ला रहे हैं, क्योंकि यह काफ़ी पीड़ादायक रहते हैं, ऐसा माना जाता है। गोचर में भी यदि यह खराब भाव में आ जाए या अच्छे भावों को में आ जाए तो दूषित करते हैं, खराब भाव में आए तो उसके फल को यह बढ़ाते हैं। तो इनसे संबंधित उपाय हमें अवश्य ही कर लेनी चाहिए। इसके लिए आज भी हम आप लोगों के लिए राहु ग्रह जनित उपाय लेकर आए हुए हैं। किंतु हम आप लोगों से एक आग्रह और करते हैं कि हमारे जो एपिसोड जैसे कि सूर्य ग्रह से संबंधित चल रहा है कि सूर्य ग्रह का मेघ मेघ लग्न के द्वादश भाव में क्या फल है, सूर्य ग्रह का वृषभ लग्न के द्वादश भाव में क्या फल है, मिथुन लग्न के द्वादश भाव में क्या फल है, इसे अवश्य ही देखिए और अपनी जन्म पत्रिका में आप आकलन कर सकते हैं। लग्न क्या है किसी ज्योतिष से पूछिए, थोड़ी बहुत जानकारी लीजिए और इस एपिसोडों को जरूर देखिए। हम प्रसारित हमने प्रारंभ किया हुआ है, कन्या लग्न तक पहुंचे हुए हैं, तो आगे को भी हम बढ़ रहे हैं, तो पूरे नौ केतु ग्रह तक पूरी जानकारी रहेगी। जो जानकारी ऐसी है कि सभी चीज़ों का कॉम्बिनेशन है और वो बराबर सटीक व्यक्ति के जीवन में बैठती है और उससे ग्रह जनित उपाय आप लोगों के लिए पूर्व में भी हम लाते रहते लाए हैं, अभी भी ला रहे हैं और आगे को भी लाते रहेंगे। तो बात करते हैं राहु ग्रह जनित सरल पांच उपायों की, जिन्हें हम हर पत्रिका को देखते हुए राहु ग्रह जनित पीड़ा में लोगों को बताते हैं। पहला उपाय है कि जब राहु ग्रह की पीड़ा आदमी को चरम सीमा पर हो, कोई उपाय फलदायी ना हो रहा हो, तो व्यक्ति को गोमूत्र का सेवन करना चाहिए। भले ही वह पतंजलि वाला अर्क हो, कोई भी हो, या शुद्ध देसी गाय का गोमूत्र हो तो सोने पे सुहागा। थोड़ा टेस्ट जरूर कर लेना चाहिए या एक चम्मच जरूर पीना चाहिए, पहला। दूसरा, जल में गोमूत्र मिलाकर नियमित स्नान करना चाहिए। एक तो गोमूत्र को पीना चाहिए पहला, दूसरा गोमूत्र को जल में मिलाकर नियमित तौर पर स्नान करना चाहिए। तीसरा, सोते समय जब हम अपने बिस्तरे पे चले जाते हैं, बस फाइनल हमारा सोना होता है कि अब हमने सीधे सोना है मुंह ढककर, तो उस समय पे थोड़ा सा शहद खा लीजिए। शहद का वर्ण राहु से मिलता है और राहु की प्रिय सामग्री में भी यह आता है। इसको सोते समय शहद खा लीजिए। चौथा, घर में अवश्य ही हमेशा ही नियमित तौर पर तिल के तेल का दीपक जलाइए। भले ही कलेवा लाल रंग का हो, लाल रंग के कलेवा का इस्तेमाल कर लीजिए। इससे क्या है कि रोग नाश होता है, बड़ी बाधाओं का नाश होता है और कोई मंगल कार्य अटका हुआ होता है तो वह मंगल कार्य पूर्ण होने लगता है। विशेष तौर पर मंगलवार शनिवार को तो लाल रंग के कलेवा का दीपक अवश्य ही जलाइए तिल के तेल का। अन्य दिनों सफ़ेद रुई का भी चलाएंगे तो चलेगा। पांचवा है अत्यंत महत्वपूर्ण, जो हर किसी के लिए जरूरी है, सफाई। राहु ग्रह जनित यदि पीड़ा हो रही है तो साफ सफाई का विशेष ध्यान रखिए, फटे पुराने कपड़े आदि ना पहनिए। इसके अतिरिक्त टॉयलेट को अवश्य ही साफ रखिए, कुछ न साफ रखें ना रखें, टॉयलेट पे अवश्य ही साफ रखें, क्योंकि राहु ग्रह का वास गंदगी, शमशान आदि स्थानों पर माना जाता है। इसलिए जो विद्वान ज्योतिषी हैं वो लोग जो बताते हैं ये राय देते हैं। तो ये सरल पांच उपाय हैं, राहु ग्रह जन पीड़ा हो रही हो तो इस उपाय से आप निजात पा सकते हैं। और आप लोगों के लिए जानकारी हम बहुत अच्छी लाते हैं, जानकारी ऐसी कि आप खुद स्वयं देख सकते हैं, जो पहले से जुड़े हुए हैं वो स्वयं इस बात को जानते हैं। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल पे आप चले जाइए, पूर्व के एपिसोड देखिए, उनके कमेंट बॉक्स में देखिए, लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी हुई है, लोगों ने उपायों को आजमाया है और चमत्कारिक प्रतिफल प्राप्त किया हुआ है। ऐसे ढेर सारे 90% एपिसोड ऐसे हैं जिन पे लोगों की पॉजिटिव राय है, प्रतिफल है, ज्योतिष संबंधी जानकारियों का प्रतिफल है, क्योंकि ये एक प्रकार से भगवान का नाम है और भगवान का नाम कभी बेकार नहीं जाता है और बुरे वक्त में ही का भगवान का नाम हम लेते हैं और बुरे वक्त में ही ज्योतिषी ग्रहों की ओर हम देखते हैं, तो अपने आप ही दोनों में समानता है। समझने वाली के लिए ये बहुत बड़ी बात है, जो समझ सकता है, जो नहीं समझ सकता है तो फिर वो तो नास्तिकता ही उस पर रहेगी कि वो भाई कर्म करते जाए, कर्म भी तो सही प्लेटफॉर्म में करेंगे तो प्रतिफल भी तो उतना बड़ा मिलेगा, वरना हमारे साथ के लोग कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं, हम वहीं के वहीं रह जाते हैं, कुछ तो अंतर होता है। तो फिलहाल नए लोगों से आग्रह है, जानकारी हमारी आज की पसंद आई तो ज़रूर आगे बढ़ाकर शेयर भी कर सकते हैं, चैनल से जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य ही दबाएं। बहुत अच्छी जानकारी है, समय समय पर आप लोगों को देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।